यदि आप इन्वर्टर उपभोक्ता हैं और किन्हीं कारणों से अपने इन्वर्टर पर सोलर पैनल लगाना चाहते हैं तो क्या इन्वर्टर को चेंज करें या solar controller साथ में लगाएं? solar controller यदि न लगाएं तो क्या होगा और यदि लगाएं तो क्या-क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं? पीडब्ल्यूएम लगाएं, एमपीपीटी, कितने एम्पियर और कितने वोल्ट का solar controller लगाएं? दोस्तों, मैं आपका दोस्त अरविंद और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Microwave Nagal। और आज इस वीडियो के माध्यम से पहले बात करते हैं कि यदि सोलर पैनल तो लगाएं पर solar controller न लगाएं। दोस्तों, यदि आपके पास 100 वाट या 150 वाट या 200 वाट तक पैनल है, इससे ज़्यादा नहीं है और दिन में आपका लोड 200 वाट से ज़्यादा ही रहता है, तब आपको अपने इन्वर्टर battery के साथ solar controller लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों, इसमें रिस्क रहता है सर्दियों के मौसम में, क्योंकि सर्दियों के मौसम में क्या होता है कि घरों में पंखे कूलर बंद हो जाते हैं, ज़्यादा लोड नहीं रहता और ग्रिड सप्लाई भी अच्छी रहती है। तो उस समय दिन में यदि आपका इन्वर्टर भी battery को चार्ज करेगा और सोलर पैनल भी चार्ज करेगा और आपका लोड नहीं चलेगा, तब सर्दियों के मौसम में battery के खराब होने के चांस रहते हैं। तो इसलिए मेरी सलाह आपको यह रहेगी, एक इस तरीके का 20 एम्पियर का solar controller ले सकते हैं। आपको सात आठ सौ नौ सौ रुपये का यह solar controller मिल जाता है और इस solar controller को आप एक battery के सेट पर या दो battery के सेट पर, दोनों पर यूज कर सकते हैं। इसके लिए आपको इसमें कोई चेंजिंग करने की आवश्यकता नहीं है। यदि एक battery पर लगाएंगे तो यह स्वयं ही सेंस कर लेगा कि battery एक है, और यदि दो battery पर लगाएंगे तो भी सेंस कर लेगा कि battery दो लगी हुई है और उसी हिसाब से यह अपना वर्क करना प्रारंभ कर देगा। यह पीडब्ल्यूएम solar controller है। यदि आपके पास एक battery है तब आप 24 वोल्ट का सोलर पैनल इसके साथ नहीं लगा सकते। यदि आपके पास दो battery हैं तब आप इस पर 24 वोल्ट का सोलर पैनल लगा सकते हैं। 300 वाट, सवा तीन सौ वाट या साढ़े तीन सौ वाट तक लगा सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं लगाएंगे। यदि आपको ज़्यादा पैनल लगाने हैं तब आपको यह solar controller 50 एम्पियर का solar controller है। यदि आपके पास एक battery है तो आप इस पर 700 वाट तक पैनल लगा सकते हैं और यदि दो battery हैं तो 1400 वाट तक पैनल इस पर लगा सकते हैं। दो स्ट्रिप दी गई हैं, एक स्ट्रिप पर आप अपनी battery के वायर लगाएंगे और एक स्ट्रिप पर सोलर पैनल के वायर लगाएंगे। बहुत सिंपल होता है। बाकी इसमें डिस्प्ले दिया गया है जिस पर सोलर पैनल के एम्पियर, battery के वोल्ट आदि फंक्शन लिखे हुए आते रहते हैं। और इस पर भी यदि आप एक battery लगा रहे हैं तो आप 12 वोल्ट के पैनल लगाएंगे और यदि दो battery लगा रहे हैं तो इस पर 24 वोल्ट के पैनल आप लगा सकते हैं। यह भी पीडब्ल्यूएम solar controller है, 50 एम्पियर का है और 12 और 24 वोल्ट दोनों पर आप इसको यूज कर सकते हैं। मानकर चलिए कि 2000 से 2500 के बीच यह आपको मार्केट से मिल जाता है। और दोस्तों, यदि आप अपने पुराने ही इन्वर्टर को, जो कि solar inverter नहीं है, नॉन solar inverter है, और उसी से एक पीसीयू की तरह काम लेना चाहते हैं, तब आपको इस तरीके का एक MPPT solar controller चाहिएगा। दोस्तों, पहले तो आपसे वही छोटी सी रिक्वेस्ट कि यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबा लीजिए। यदि आप देख रहे होंगे तो कंपनी ने इस पर लिखा है prime plus MPPT solar PCU kit. अब यह आपके पुराने इन्वर्टर को कैसे सोलर पीसीयू में कन्वर्ट कर सकता है? जैसा कि आप यह मेरे हाथ में मॉडल देख रहे हैं, यह 30 एम्पियर का है। यदि आपके पास एक battery है तो आप इसके साथ 500 वाट तक पैनल कनेक्ट कर सकते हैं और यदि दो battery हैं तो आप इस पर 1000 वाट तक सोलर पैनल कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें 50 एम्पियर के solar controller भी आते हैं जिस पर आप ज़्यादा पैनल कनेक्ट कर सकते हैं। और क्योंकि यह MPPT solar controller है तो इसके साथ यदि आपके पास एक battery का सेट भी है तो भी इस पर आप 24 वोल्ट के पैनल लगा सकते हैं और यदि दो battery का सेट है तब भी आप इस पर 24 वोल्ट के पैनल लगा सकते हैं और या 24-24 वोल्ट के पैनल सीरीज में करके भी आप इस पर लगा सकते हैं। और वही इसमें दो स्ट्रिप दी गई हैं, एक battery के लिए स्ट्रिप है और एक सोलर के लिए स्ट्रिप है। डिस्प्ले पर सोलर के एम्पियर, battery के वोल्ट, मेन सप्लाई के वोल्ट आदि फंक्शन शो होते रहते हैं। अब इसको पीसीयू के तरह कैसे यूज करें? दोस्तों, सोलर पैनल और battery कनेक्ट करने के बाद आपने जो अपना इन्वर्टर ग्रिड पर लगा रखा है उसकी मेन सप्लाई की लीड को आप अपने इलेक्ट्रिक बोर्ड से निकालेंगे और यह जो स्ट्रिप यहाँ पर दी हुई है इस स्ट्रिप में अपने इन्वर्टर के वायर को कनेक्ट करेंगे और जो लीड आप इसमें देख रहे हैं इस लीड को घर की मेन सप्लाई से कनेक्ट करेंगे। तो इस प्रकार यह battery को, सोलर पैनल को और मेन ग्रिड की सप्लाई को तीनों को सेंस करता है और सोलर पैनल की सप्लाई को दिन में ऑफ नहीं करेगा, केवल ग्रिड सप्लाई को समय-समय पर ऑफ करता रहेगा। जब भी दिन के समय आपकी battery फुल चार्ज हो जाएगी तो यह ग्रिड की सप्लाई को इन्वर्टर के अंदर देना बंद करेगा और आपके घर की सप्लाई सोलर से चल जाएगी, ग्रिड सप्लाई ऑफ रहेगी, जिससे आपके बिजली के बिल में कमी आएगी। यानी यह सोलर पीसीयू दिन के समय आपके सोलर पैनल की कैपेसिटी के अनुसार आपके घर के लोड को सोलर पैनल पर ही चलाता रहेगा, जिससे हमारे सोलर पैनल का तो मैक्सिमम यूज होगा ही, हमारी बिजली का बिल भी बचत होगा। तो यदि आपको बजट की कोई टेंशन नहीं है और आप अपने पुराने इन्वर्टर battery को ही एक सोलर पीसीयू बनाना चाहते हैं तो उसके साथ आप एक 50 एम्पियर का MPPT solar PCU controller connect करके अपने पुराने इन्वर्टर को ही एक सोलर पीसीयू में कन्वर्ट कर सकते हैं। और इस समय यदि इसकी कीमत की मैं बात करूं तो यह तकरीबन तीन हज़ार से साढ़े तीन हज़ार के बीच आपको मिल जाएगा, तीस एम्पियर का है। और यदि आप इसमें पचास एम्पियर का लेना चाहते हैं तो तकरीबन मानकर चलिए कि पाँच हज़ार की रेंज में आपको स्मार्टन का भी और यूटीएल का भी दोनों मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों, यदि आप इस समय इन्वर्टर battery परचेज करने की सोच रहे हैं तब आप सोलर का इन्वर्टर लेकर ही आएँ, उसके साथ आपको अलग से कोई solar controller लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल भी न भूलें। कमेंट करके आप ज़रूर बताएं कि आपको इनमें से कौन सा solar controller बेहतर लगा। प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।